So hello everyone, this is Abhay Ranjan. Welcome back to my YouTube channel. Friends, one very important video. आज के इस वीडियो में बात करूंगा कि कैसे आप LinkedIn पे एक बेहतरीन carousel पोस्ट क्रिएट कर सकते हैं। सबसे पहले मैं उसका एक ओवरव्यू देता हूं। आप देख सकते हैं मैंने इस तरह का carousel पोस्ट बिल्कुल विद इन सेकेंड क्रिएट किया है और वो भी एआई के मदद से। तो आप भी इस तरीके से carousel पोस्ट बना सकते हैं, अट्रैक्टिव carousel पोस्ट बना सकते हैं, अपनी ब्रांडिंग कर सकते हैं। आपका नाम, आपका जो भी कंटेंट है वो आपके सोशल मीडिया पे, LinkedIn पे you can share this. Carousel post engagement के मामला में LinkedIn पे अच्छा वर्क कर रहा है तो आप यहाँ पे काम कर सकते हैं। अब इस पूरे प्रोसेस को समझते हैं। तो इस प्रोसेस में आपको दो वेबसाइट का यूज़ लेना है। सबसे पहले ओपन एआई का चैट जीपीटी और दूसरा LinkedIn के लिए carousel बनाने के लिए जो वेबसाइट है उसका नाम है टैपलियो। मैं इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में मेंशन भी कर दूंगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है LinkedIn carousel generator. अब ये एआई के थ्रू फ्री में बनता है। अब इसमें दो ऑप्शन है कि जब आप इसमें काम कर रहे हैं तो आप इसको केवल टॉपिक दीजिए। आप जैसे ही इसको टॉपिक देंगे तो ये अपने आप carousel बना देगा। जैसे मैं एग्जांपल से समझाता हूँ, जैसे मैंने लिखा पर्सनल ब्रांडिंग, अब ये जनरेट carousel पे गया तो ये अपने आप बना देगा। एक तरीका तो ये है कि इसी पार्टिकुलर जो टूल है उसी पे जाके काम करें और वहाँ से हम लोग carousel जनरेट कर दें। दूसरा तरीका है कि हम थोड़ा सा और अच्छा लेवल पे काम करते हैं, यानी हम चैट जीपीटी से कंटेंट निकालते हैं और फिर उसका इस्तेमाल करेंगे। जैसे ये ऑलरेडी carousel हमारा बना चुका है, आप देख सकते हैं इस तरीके से अलग अलग पोस्ट के थ्रू carousel इमेजेस जो होते हैं वो यहाँ पे बना चुका है। इसकी एक खासियत है कि you can change the interface, आप डिज़ाइंस, आप लेआउट, आप उसके अकॉर्डिंग आप चेंज भी कर सकते हैं। अलग-अलग यहाँ पे आपको बैकग्राउंड डिज़ाइन एलिमेंट भी मिलेगा, आप कंटेंट भी एडिट कर सकते हैं। मान लीजिए हर स्लाइड का कंटेंट आपको चेंज करना है तो उस स्लाइड पे क्लिक करें और टाइटल और टेक्स्ट आप चेंज कर सकते हैं। कुछ सेटिंग्स भी रहेंगे कि किस तरीके से आपको दिखना है। आप if you want to show your LinkedIn handle तो उसका लिंक आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। नीचे में आपका LinkedIn हैंडल भी आ जाएगा। जैसे लेट सपोज मैं अगर जो अपना LinkedIn हैंडल शेयर करना चाहूँ तो this is my handle and now I am putting here. तो यहाँ पे नीचे अपने आप ये चीज़ आ जाएगा। If you want to show your name also तो यहाँ पे आप अपना नाम भी लिख सकते हैं। ब्रांडिंग के लिए ये सब चीज़ ज़रूरी है तो ये सब का इस्तेमाल करना है। और अगर आप चाहते हैं कि आपका चेहरा भी दिखे, you know your face should be appear, लेकिन उसमें एक चीज़ ध्यान रखना है कि उसके लिए आपका इसका प्रीमियम वर्जन पे जाना पड़ेगा, पेड वर्जन पे जाना पड़ेगा। तो आप नाम और LinkedIn प्रोफाइल के साथ यू कैन मूव. थीम का ऑप्शन है, जैसा मैंने बताया, you have different theme option और आप प्रीव्यू भी देख सकते हैं। डाउनलोड तो आपको ऑप्शन मिल ही रहा है, वहाँ पे डाउनलोड करके आप LinkedIn पे आप इसको पोस्ट कर सकते हैं। लेकिन एक प्रीव्यू भी है कि आपका जो स्लाइड्स है वो किस तरीके से दिखेगा, these are the preview जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो एक तो एपलियो पे जाके automatically with the help of AI you can you know generate your carousel post which is to be posted on LinkedIn. आप ये कर सकते हैं। दूसरा तरीका, थोड़ा सा अपन रिसर्च चलते हैं, हम लोग थोड़ा सा क्या करेंगे कि चैट जीपीटी पे चलेंगे और उसको प्रॉम्प्ट देंगे। जैसे मुझे आठ स्लाइड्स के फॉर्म में LinkedIn carousel करना है, तो यहाँ पे create eight slides LinkedIn carousel post on personal branding. अब जैसे मैंने लिखा तो ये देखिए स्लाइड वन जिसका टाइटल और content, slide two title content, इस तरीके से पूरा ये आठ स्लाइड हम लोग को बना के दे दिया। तो हम यहाँ से भी कंटेंट ले सकते हैं और उसको यहाँ पे जो जो स्लाइड है, लेट सपोज मुझे मान लीजिए इस स्लाइड में कुछ बदलाव करना है तो टाइटल के अंदर जाके, टेक्स्ट के अंदर जाके we can make this changes. तो एक तो तरीका है कि इसी पे जाके केवल इसको टॉपिक दीजिए, ये क्रॉजल बना देगा। दूसरा तरीका कि आप अगर जो थोड़ा सा रिसर्च करते हैं, कंटेंट अच्छा निकालने की कोशिश कर रहे हैं, आपका खुद का कंटेंट है, आप बहुत अच्छे रिसर्च से उसको पब्लिश करना चाहते हैं ओरिजिनल कंटेंट के साथ, तो फिर वो कंटेंट बनाइए और फिर उसको एक एक करके यहाँ पे लाइए। जैसे ही आपका क्रॉजल बन जाता है उसके बाद आपके पास डाउनलोड का ऑप्शन है, आप देखेंगे विद इन ए क्लिक ये चीज़ें डाउनलोड हो जाती है। अब उसके बाद LinkedIn पे जो पोस्टिंग होती है क्रॉजल का, आपको थोड़ा सा आइडिया हो तो अच्छी बात है, नहीं तो मैं बता देता हूँ। हमारे पास स्टार्ट ए पोस्ट का ऑप्शन आता है और यहाँ पे हमारे पास जो ऑप्शन रहता है वो रहता है डॉक्यूमेंट का, यहाँ पे ऐड ए डॉक्यूमेंट। तो LinkedIn पे जो क्रॉजल होता है वो डॉक्यूमेंट के फॉर्म में आता है। मैं क्या करूँगा, यहाँ पे डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने का ऑप्शन रहेगा, चूज़ फाइल करूँगा, चूज़ फाइल में जो भी क्रॉजल है उसको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट इस तरीके से दिखेगा, आप देख सकते हैं। Before publishing what you need to do, you need to you know write document file, इसका एक नाम दीजिए, जैसे जो भी कीवर्ड इसमें आप देना चाहते हैं, personal branding tips something like that, ये आप दे सकते हैं। उसके बाद जब इसको डन करते हैं, जैसे लेट सपोज, तो फिर आपके पास पोस्ट का ऑप्शन आ जाएगा सात पेजेस के फॉर्म में, इस तरीके से वन बाय वन आपके सारे क्रॉजल यहाँ पे शोकेस हो जाएंगे जो भी थीम के साथ आपने डाउनलोड किया है। उसके बाद आपको बहुत अच्छा एक कैप्शन लिखना चाहिए और फिर इसको हैशटैग के साथ कोशिश करें तीन से पाँच हैशटैग इस टॉपिक से रिलेटेड रेलेवेंसी के साथ आपको इसको यूज़ में लेना है और फिर पोस्ट कर देना है। तो बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है और सिंपल चीज़ है, अगर आप इसको अच्छे तरीके से करते हैं और डेली बेसिस में if you you know posting it regularly, तो आप देखेंगे कि LinkedIn पे आपका engagement और काफ़ी अच्छा ब्रांडिंग आपका होते जाएगा।
आजकल मैं एक आप लोगों के साथ साझा भी करना चाहता हूँ कि एआई आज के डेट में कंटेंट क्रिएशन और मार्केटिंग में बहुत हेल्प कर रहा है। मेरे एआई और चैट जीपीटी पे लगभग 20 से ऊपर वीडियोस चैट जीपीटी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। कुछ ना कुछ नया डेली सीखने को मिलेगा। लगातार मैं वीडियोज़ भी बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो आप लोग चैनल के साथ बने हैं तो आप लोग को सब्सक्राइब करना है और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट करें। कोई भी कन्फ्यूजन इस तरह के कंटेंट क्रिएशन में, इस तरह के टूल को यूज़ करने में आपको लगता है तो you can share with me, आप मेरे से मदद ले सकते हैं। Thank you for watching this video.